Hello everyone, welcome back to my channel Shashi's Garden. तो आप देख रहे हैं ये मेरा हाइब्रिड हिबिस्कस का प्लांट है और काफ़ी दिनों बाद इसमें इस तरह से फ्लावरिंग हुई है। जैसे जैसे सीज़न चेंज हो रहा है वैसे वैसे जितने भी हमारे समर लविंग प्लांट हैं उसमें इस तरह से फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है और कलियाँ भी काफ़ी बनने लग गई हैं। लेकिन इसी के साथ ही इसमें इस तरह के प्लांट्स में पेस्ट अटैक भी होना स्टार्ट हो गया है। तो उसके लिए मैं आपके साथ इस वीडियो में कुछ केयर एंड टिप्स शेयर करूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो कलियों को मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह से इन कलियों में ये आप देख सकते हैं छोटे छोटे से इस तरह से ग्रीन और वाइट में और ब्लैक में इस तरह से पेस्ट अटैक हुआ है। ये कीड़े हैं छोटे छोटे से इस तरह से लगे हुए हैं। ये तुलसी के प्लांट में भी इस तरह से लग जाते हैं ब्लैक कलर के। और भी हमारे बहुत से फ्लावरिंग प्लांट है जिनमें इस तरह से पेस्ट अटैक होता है। तो आज मैं इस प्लांट की करने वाली हूँ रिपोर्टिंग, इसे दोबारा से निकाल करके लगाऊँगी। और जब मैं इसे लेकर के आई थी तो इसमें एक छोटी सी टोकरी थी, एक नेट की टोकरी होती है जिसमें इस तरह के हिबिस्कस के प्लांट जो होते हैं वो लगे होते हैं और उसे हटाना बहुत ज़रूरी होता है। उसे अगर हम नहीं हटाते तो हमारा प्लांट अच्छे से खुल के उसकी रूट्स डेवलप नहीं होती हैं। तो सबसे पहले मैंने इसकी सारी जो येलो लीव्स थी उन्हें हटा दिया है और बाकी आप देख सकते हैं इसमें ज़्यादा जो है पत्तियाँ भी नहीं दिखाई दे रही हैं इसकी ब्रांचेस पर। और यहाँ आप देख सकते हैं ये मैरी गोल्ड के मैंने कुछ सीड्स थे वो इस तरह से डाल दिए थे और प्लांट इस तरह से निकल आए हैं। तो सबसे पहले मैं इनको भी हटा देती हूँ। तो ये काफ़ी छोटे प्लांट है मैरी गोल्ड के और काफ़ी छोटे प्लांट में ही इस तरह से फ्लावर आप देख सकते हैं निकले हुए हैं। तो इस तरह से अगर इस सीज़न में मैरी गोल्ड के प्लांट सीड से लगाए जाते हैं तो काफ़ी छोटे प्लांट में ही, काफ़ी छोटा प्लांट ही बहुत जल्दी मैच्योर हो जाता है और उसमें फ्लावर बनने लग जाता है। ग्रोथ बहुत कम होती है और इस तरह से फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो जाती है। तो मिट्टी को मैं लूज़ कर रही हूँ थोड़ी सी और ताकि आसानी से ये प्लांट निकाला जा सके, क्योंकि इसमें रूट बाउंड तो हुआ नहीं होगा क्योंकि मैंने अभी बहुत ज़्यादा समय नहीं हुआ है, दो चार महीने पहले ही इसे लेकर के आई थी। तो इसी प्लांटर में मैं इसे लगा दूँगी। सिर्फ मुझे इसकी बास्केट निकालनी है और अभी बहुत अच्छा समय है। अभी अगर आप इन प्लांट्स में इन, इन प्लांट्स को ला करके लगाते हैं, रिपोर्टिंग करते हैं या इसकी टोकरी वगैरह हटाते हैं तो प्लांट किसी भी तरह के ट्रांसफ़र शॉक में नहीं जाएगा और बहुत अच्छे से प्लांट लग जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं इस तरह से छोटी सी प्लास्टिक की ये नेट की टोकरी होती है और मैंने प्लांट को निकाल लिया है इस तरह से। इसमें बहुत ज़्यादा रूट्स भी नहीं डेवलप हुई हैं, आप देख सकते हैं। तो धीरे धीरे करके मैं सारी मिट्टी को हटा दूँगी ताकि इसकी जो टोकरी है वो अच्छे से दिखाई दे और उसके बाद ही मैं टोकरी को सीज़र की मदद से कट कर दूँगी। तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि इस तरह से टोकरी में जो जब प्लांट लगा होता है और ये प्लांट बढ़ता जाता है तो टोकरी में जो रूट्स होती हैं बहुत ही अच्छे से अपनी पकड़ बना लेती हैं और उन्हें छुड़ाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो आपको आराम से पहले तो सारी मिट्टी निकालनी है और उसके बाद धीरे धीरे करके सीज़र की मदद से कट लगाने हैं। तो किसी अच्छे कटर की मदद से या शार्प सीज़र की मदद से आप ये काम कर सकते हैं। प्लास्टिक की होती है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होती है और इस तरह से आप कट करेंगे थोड़ा सा प्रेशर के साथ तो आसानी से निकल जाती है और जहाँ जहाँ इसके नेट हो, नेट पर ही आप कट लगाते जाएँ और धीरे से खींचेंगे तो पूरी ही बास्केट बहुत ही जल्दी निकल जाएगी। आप चाहें तो प्लांट को इस तरह से छोड़ सकते हैं पानी में। इस तरह से निकालने के बाद पानी में छोड़ दें, मिट्टी जितनी भी है अच्छे से वॉश हो जाएगी, प्लांट आपका वॉश हो जाएगा तो आपको साफ साफ दिखाई देगा, नेट अच्छे से दिखाई देगा तो आपको कट करने में प्रॉब्लम भी नहीं होगी। मैंने मिट्टी ही निकाली है और जहाँ जहाँ मैंने, जहाँ जहाँ तक मैं इसे कट लगा पाई हूँ वहाँ तक लगाया है। उसके बाद मैं इसे हाथ से पकड़ करके इस तरह से निकाल रही हूँ। तो निकल रही है, आसानी से निकल रही है। आपको बस ध्यान देना है इसकी स्टेम ना टूटने पाए वहाँ से और इसकी रूट्स बहुत ज़्यादा ना डैमेज हों। इस प्रोसेस में थोड़ा बहुत तो रूट्स को नुकसान पहुँचता है, लेकिन ये बहुत ही जल्दी फिर से रिवाइव भी हो जाती हैं। इन्हें अगर आप अच्छे से लगा देते हैं, अच्छे से रिपोर्ट कर देते हैं तो दोबारा से ये रूट्स फिर से नई रूट्स इसमें डेवलप हो जाएंगी। तो इस तरह से मैंने फिफ्टी परसेंट निकाल दिया है। बाकी जो है बहुत अच्छे से इसमें पकड़ बनी हुई है, बाकी मैं उसे नीचे से कट करके निकाल दूँगी। हाइब्रिड हिबिस्कस के जो प्लांट होते हैं हमें उनमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है। इस तरह से टोकरी वगैरह में ही मोस्टली ये लगे हुए आते हैं और इनकी टोकरी को रिमूव करना भी बहुत ज़रूरी होता है। समय समय पर इन, इनमें फंगिसाइड का यूज़ करना भी बहुत ज़रूरी होता है। आपके पास नीम ऑयल हो या कोई अच्छी कंपनी का फंगिसाइड हो, उसे मिट्टी में आप डाल सकते हैं, प्लांट पर भी स्प्रे कर सकते हैं समय समय पर, तो प्लांट हमारा बचा रहता है। क्योंकि इस तरह के जितने भी हाइब्रिड प्लांट होते हैं उनमें बहुत ही जल्दी फंगस वगैरह का अटैक होने का डर रहता है और प्लांट जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं अगर हम इनकी समय पर केयर नहीं करते हैं। तो इस तरह से मैंने काफ़ी हद तक कोशिश की है और टोकरी निकल आई है इस तरह से आप देख सकते हैं। तो जो मेन रूट्स हैं इनकी इस तरह से बची हुई हैं, बाकी तो रूट्स निकल गई हैं। तो मैं इसे ऐसे ही प्लांटर में लगा दूंगी जिस प्लांटर से मैंने इसे निकाला था। तो इस तरह से आप जब भी रिपोर्टिंग करें तो आपको सेम प्रोसेस करना है। अगर रूट्स की प्रूनिंग करते हैं तो रूट्स में और मिट्टी में ज़रूर से फंगीसाइड का यूज़ करें, ताकि जहाँ से भी रूट्स कट हुई हैं, वहाँ से पेस्ट अटैक ना होने पाए, किसी भी तरह का फंगस ना लगने पाए। तो मैं मिट्टी में भी डाल रही हूँ और मिट्टी में मैंने थोड़ी सी खाद भी ऐड करी है। तो दोनों चीज़ें मैं इस तरह से मिक्स करके अच्छे से तब मैं इस प्लांट को लगाऊँगी और इसका अपडेट भी मैं आपको ज़रूर दिखाऊँगी किस तरह से इस प्लांट की ग्रोथ होती है। तो हाइब्रिड हिबिस्कस के जो प्लांट होते हैं वो नर्सरी में आपको कभी भी मिल जाएँगे। हमेशा ही नर्सरी में ये प्लांट नई नई वैरायटी में आते रहते हैं और मैंने इसे नर्सरी से ही परचेज़ किया था। मैं इसे प्लांटर में लगा हुआ ही लेकर के आई थी और ये मुझे मिला था वन फोर्टी या वन ट्वेंटी का ही शायद मैं लेकर के आई थी। हंड्रेड से ऊपर के ही मिलते हैं और अंडर हंड्रेड में ये आपको छोटा प्लांट मिलेगा और पॉली बैग में लगा हुआ मिलेगा। तो मैं इसे प्लांटर में लगा हुआ लाई थी, इसलिए मुझे ये शायद से वन फोर्टी या वन ट्वेंटी का पड़ा था। तो इस तरह से मैंने रूट्स पर भी थोड़ा सा फंगीसाइड का छिड़काव कर दिया है और मिट्टी में भी डाल दिया है और मैं इसे प्लांटर में लगा दूँगी। प्लांटर में लगाने के बाद मैंने लिया है स्प्रे बॉटल और स्प्रे बॉटल में भी मैंने थोड़ी सी मात्रा में डाला है फंगीसाइड साफ़ का और उसको मैं स्प्रे करूँगी इस प्लांट पर। जहाँ जहाँ भी कलियों पर छोटे छोटे कीड़े दिखाई दे रहे हैं वहाँ पर मैं अच्छे से स्प्रे कर दूँगी और प्रेशर के साथ आपको ये करना है। थोड़ा सा वीडियो ब्लर हो गया है, तो अगर आपके पास स्प्रे बॉटल ना हो तो उसके लिए आप फंगीसाइड का पेस्ट बना करके और उस पेस्ट को जहाँ जहाँ पर भी आपको कीड़े दिखाई दे वहाँ वहाँ पर आप लगा सकते हैं। तो उससे भी इनमें इस प्लांट में काफ़ी हद तक जो है पेस्ट अटैक से छुटकारा मिल जाएगा बहुत ही जल्द। तो इसका अपडेट मैं आपको समय समय पर देती रहूँगी। तो देखिए मैंने प्रेशर के साथ इसमें पानी डाला है और इस तरह से आप देख सकते हैं जितने भी इसमें ग्रीन और वाइट और ब्लैक कलर के कीड़े से दिखाई दे रहे थे वो सारे ही इसमें से हट गए हैं। प्रेशर के साथ मैंने डाला है इस वजह से। तो आप चाहें तो फंगीसाइड को पानी में मिक्स करके हाथ से भी छिड़काव कर सकते हैं, उससे भी छुटकारा मिल जाएगा इन कीड़ों से। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर से एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching.